नमस्कार दोस्तों, मेरा अगला विषय जो है वो है maayajal और maayajal से मैं कैसे बच पाया। मेरा लाइफ एक आ, कटी पतंग एक अधूरी कहानी टाइप की कहानी है। बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट्स हुए हैं। मैं अपने आप को कोसा, मैं सोचा कि मैं बाद में सोचा कि मैं क्या कर रहा हूँ। जैसे कि मैंने जब पास्ट लाइफ देखा, उसके बाद वो एक्सपर्ट्स मुझे बोले कि तुम, तुम्हारे अंदर बहुत शक्ति है, तुम पास्ट लाइफ रिग्रेशन सीखो, दूसरों को पास्ट लाइफ तुम देखो। मैंने वो नहीं किया। फिर ग्रुप मेडिटेशन में सब जाते थे, मैं भी बैठ बैठता था उनके साथ, दो तीन बार बैठा। तो एक ग्रुप मेडिटेशन में सब लोग बोले, मेडिटेशन के ध्यान के बाद मुझे जीसस क्राइस्ट दिखाई दिया, मुझे ये दिखाई दिया, मुझे वो दिखाई दिया, मैं समुंदर में चला गया। जब मुझसे पूछा गया तुमने क्या देखा, मैंने मैंने बोला कि मुझे ऐसा लगा कि कोई अपने अपना कहानी सुना रहा है और कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें बोल रहा है और सब आ, क्या है बोल रहा है। और आप यकीन नहीं करेंगे, पाँच मिनट के बाद वो एक्सपर्ट ने एक वीडियो चलाया और इस वीडियो में हूबहू जो हो रहा था वही मैंने बताया। उसी दिन मैंने सोच लिया कि मैं कभी के लोगों के साथ बैठ के मेडिटेशन ध्यान व्यान नहीं करूँगा, ग्रुप मेडिटेशन, क्योंकि सब झूठ बोलते हैं। ऐसा नहीं कि मेरे अंदर बहुत बड़ा शक्ति है, ये शक्ति जो मेरे पास है वो सबके पास है, सब आत्माओं के पास है, बस उनको अपने आप को सच बोलना है, बस उनको जो सचमुच में ये होता है। अब जीसस क्राइस्ट आ गया, ये आ गया, वो आ गया, it is just to लोगों को प्लीज़ करने के लिए। तो वो मैं वो रास्ता मैंने छोड़ दिया। एस्ट्रोलॉजी वैसे मैंने काफ़ी मतलब साल किया, लेकिन छोड़ा, फिर किया। फिर गुरुजी ने बोला, मेरे गुरुजी ने, जो मेरे लाइफ में सिर्फ बीस दिन आए थे, उन्होंने बोला कि तुझे एस्ट्रोलॉजी छोड़ना पड़ेगा, तो मैंने छोड़ दिया। फिर ध्यान किया मैंने, जब मेरा कुंडलनी जागृत हुआ और जब वो मणिपुर चक्र तक पहुंचा, मैं उठ गया, क्योंकि वो सपने में हुआ था। सब लोग का मानना है कि सिर्फ बैठने से ही कुंडलनी जागृत होता है। उसी इंसिडेंट से पता चल जाता है कि ऐसा कुछ नहीं होता है। आप सोते हुए तो उस टाइम पे भी कुंडलनी जागृत हो सकता है। जैसे ही मेरा पीठ के पीछे एक बहुत ही पावरफुल सेक्सुअल टाइप का एनर्जी राइज हुआ और एकदम ये होने लगा, मैं उठ गया। वो मैंने बंद कर दिया। जब मैं ध्यान करता था और मुझे सब कुछ दिखाई देता था, सब फ्यूचर दिखाई देता था, जैसे कि लंदन में ट्रेन बॉम्बिंग जब हुआ था, वो मैंने अपने लंदन वाले दोस्त को मैंने एक महीने पहले बोला था। उसने बोला था कि नाइन इलेवन टाइप का कुछ और होगा क्या, जैसे अमेरिका में हुआ है।
फिर से अमेरिका में होगा क्या? मैंने बोला पता नहीं यार, मुझे ऐसा लग रहा है कि इस बार लंदन में होगा। और एग्जैक्टली एक महीने के बाद लंदन में ट्यूब में वो बॉम्ब का ये हुआ, ब्लास्ट हुआ। कुछ लोगों से मैं मिला, उनका चेहरा देखते ही मैं उनका डेट ऑफ बर्थ बताता था। पांच बार मैंने बताया, पांच बार सही निकला, एक दो बार गलत भी हुआ, लेकिन मैं डर गया, मैंने उसको छोड़ दिया। फिर कुंडलनी जागृत के बाद और आठवां चक्र, मतलब जब मुझे सपना आया कि मैं समुंदर में मर गया या मुझे ओम साउंड सुनाई दिया, मैंने उसको भी छोड़ दिया। दस साल मैंने मेडिटेशन छोड़ दिया। अभी भी मैं मेडिटेशन ध्यान बिल्कुल भी नहीं करता, का, काफ़ी कम काफ़ी कम करता हूँ, मतलब महीने में एक दिन ऐसे या कभी मन किया तो, वरना मैं ध्यान भी नहीं करता। तो इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है कि ये सब ऑलरेडी मैंने अपने प्रीवियस लूप्स में किया हुआ है और हर बार मैं हार गया। मतलब जब मैं पास्ट लाइफ के चक्कर में, उस चक्कर में फंस कर उसी लाइफ को मैं जिया हूँ, अगर मैं मैंने जिया है पिछले जन्म में, तो शायद मैं बाहर नहीं निकल पाया। मैं ज्योतिषी बन के पूरा लाइफ को ये किया, शायद मैं बाहर नहीं निकल पाया। मैंने जब देवी देवताओं को पूजा किया, krishna मेरे को दिखाई दिया पास्ट लाइफ में क्लियरली विश्वरूप, मैं krishna के पास जाने का कोशिश किया, फिर भी मैं इस लोक से बाहर नहीं निकल पाया। तो <coughs> मेरा कहने का तात्पर्य ये है कि इस maya जाल में there is a jaal, a trap at every corner. हर जगह एक ट्रैप है। आप सोचते हो कि हाँ भगवान शिव, ओ माँ काली माँ, ये तो मुझे बचा लेंगे। आप अघोरी सन्यासी बन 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 जाओगे, उस दलदल में फंसोगे, काली माँ दिखाई देंगे, उसके बाद क्या? क्या आप सच में मैट्रिक्स से निकल पा रहे हो? So everywhere you go in this matrix you are blocked. इसलिए मुझे बचपन से बहुत ही मेरे को बॉडी में, मेरे मन में निराशा रहती थी, बहुत ही ऐसा लगता था कि जैसे कि मैंने ये सब कर चुका है, मैंने ऑलरेडी ये सब देख चुका है। एकदम एक छोटे उम्र में, पाँच साल की उम्र में, छः साल की उम्र में, मैं जब ऐसे, मतलब सब लोग बोलते थे सिनेमा चलोगे? नहीं, मेरे को सिनेमा नहीं देखना है। इधर चलोगे? नहीं देखना है। लोगों से मिलना है? नहीं देख। मॉल चलोगे? नहीं। शॉपिंग करना है? नहीं। तो हर बार लेटा रहता था छोटी उम्र में, विच इज़ वेरी ऑड, क्योंकि एक छोटा बच्चा ध्यान नहीं करता है। पाँच साल की उम्र का बच्चा, छः साल की उम्र का बच्चा ध्यान नहीं करता है या ये सब नहीं सोचता है।
तो एवरी मेरे को आ, मैं अपने आप को कोसता था कि यार सबका कुंडलनी जागृत हो रहा है। कुछ लोग अपना बताते रहते हैं कि उन्होंने ये देवता देखा, वो देवता देखा। मैं भी बहुत रोता था, मैं मैं सबके पीछे रह गया। मैं ना पैसा कमा पाया, गरीब का गरीब ही रहा, करियर कुछ नहीं। और spirituality का जो रेस है, मैं उसको रेस समझता था, उसमें भी सबसे लास्ट में सब लोग आगे बढ़ रहे हैं, मैं ही पीछे। मैं spirituality को भी एक चूहे का रेस समझता था। सब लोग कितना अच्छा अच्छा बोलते हैं, लेकिन कोई मुझे बचा रहा था, मेरी आत्मा मुझे बचा रही थी, क्योंकि मुझे मेरी आत्मा को पता था जो मुझे पता नहीं था, मेरे मन को पता नहीं था कि ये एक गेम है, ये एक मैट्रिक्स है, ये एक जाल है। ये मेरे मन को नहीं पता था, मेरे आत्मा को पता था। अगर मेरे, अगर मुझे किसी ने बचाया है तो वो मेरे आत्मा ने, क्योंकि मेरे आत्मा ऑलरेडी ये गेम को सम लाखों बार खेल चुकी है और बाहर नहीं निकल। तो यही बहुत सारे movies में एज ऑफ टुमारो हो गया, डाई अनदर डे, मतलब there are many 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 movies जो एक्चुअली इस कॉन्सेप्ट के ऊपर बने हैं कि आप, आप सोचते हो कि इस रास्ते से जाऊंगा, भक्ति मार्ग, आप फंस जाओगे। आप सोचते हो मैं किसी गुरु का चेला बन जाऊंगा, मैं किसी बाबा के पास पहुंच जाऊंगा, नीम करोली बाबा। हर बाबा को मैं रेस्पेक्ट देता हूँ, लेकिन बाबा जो भी आए थे, सच वाले बाबा भी वो चमत्कार करके चले गए, हमें उन्होंने हमें नहीं बचाया। इवन krishna ने भी झूठ बोला। krishna ने बोला कि मेरे ऊपर ध्यान करो, मरने के टाइम पे मेरे पास आ जाओगे। ऐसा क्यों बोला उन्होंने? He should say you will go to परमात्मा। अपने आप पे ध्यान करो, अपने आत्मा अंतरात्मा को ये करो, खुद आप आत्मदर्शन करोगे and you will go back to your source. ऐसा बोल सकते थे। मेरे पास, मेरे पास क्या, क्या मतलब है? वो भी एक ट्रैप है। कोई भी भगवान कुछ भी बोले, मैं मैं करेगा, उसके पास मत जाओ। इन द सेंस मेरे पास आओ। अभी मैं भी मैं मैं करता हूँ बकरी की तरह, मुझे पता है, मैं वो वाला नहीं बोल रहा हूँ। मैं बोल रहा हूँ कि कोई भी बोलता है, कोई भी बाबा, गुरु, संत, कोई भी बोलता है मेरे, मेरे को फॉलो करो, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें बचा लूँगा, सब ट्रैप है, सब maayajal है। मैं इस खेल का सबसे पुराना खिलाड़ी हूँ। इस खेल में मैं लाखों बार फंस चुका हूँ, इसलिए मेरा एक आंख नहीं है। मेरे बचपन में ही सफ़ेद बाल हो गए थे।
मैंने सब कुछ खोया अपने लाइफ में, सब कुछ में सब कुछ। मेरी माँ को, मेरे मौसी को, मेरे नाना जी को, मेरे नानी माँ को, मेरी एक बहन को मार दिया उसके पति ने। बहुत सारा इमोशनल क्या बोलते हैं ड्रेनेज हुआ है मेरे लाइफ में, ट्रेजिडीज़ देखा है मैंने। और ये सब देखने के बाद मैं सिर्फ और सिर्फ ये चाहता हूँ कि मेरी तरह आप प्लीज़ मत फंसिए, क्योंकि इस बार मैं निकल जाऊँगा, वो मुझे पता है, क्योंकि मुझे मुझे पता चल गया ना कि ये जाल है और मुझे पता है कि कैसे बाहर जाना है। मैं ये सब वीडियोस इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि शायद मुझे प्यार है कि क्या मैं बुद्धू हूँ, दूसरों की मदद करने के लिए मैं निकलता रहता हूँ। मेरी मदर मेरे को बचपन में बोलती थी कि तुम कितने स्टूपिड हो, परोपकार विधम शरीर, जब देखो दूसरों की सहायता करते रहते हो, किसी का टंकी का प्रॉब्लम हो गया तुम जाके उसका अपना पानी कम करके दूसरों को पानी देते हो। ये सब मैं करता था और मेरे को इसके ऊपर ईगो भी होता था, सच में मैं कितना महान हूँ, मैं दूसरों की सहायता करता हूँ। लेकिन उससे मेरा खुद का कितना पता नहीं कितना मेरा खुद का ऊर्जा गया। दूसरों की मदद करने चला था, खुद को जला कर। <coughs> अभी भी थोड़ा थोड़ा करता हूँ ऐसे। तो सावधान बरतिए maayajal से। धन्यवाद।